कोरोना को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर लगातार कोरोना के आंखडे बढ़ते जा रहे हैं राजस्थान में कोरोना का ग्राफ बढ़ाए दोपर दो बजे तक की रिपोर्ट में 45 कोरोना पॉजिटिव सामने आए जोधपूर में 22, जैपूर में 4, अजमेर में 5, पाली और सिरोही में 1 कोरोना पॉजिटिव पाए गए बड़ी खबर इस वक्त की राजस्थान में कोरोना का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है सिरोही में पहली बार कोरोना पॉजिटिव मिला बड़ी खबर इस वक्ती तुदेश में आज दो बज़े तक 83 कोरोना पॉजिटिव मिले जोदपूर में 22, चितोडगर्ण में 16, जैपूर में 13 पाली में 7, अजमेर में 5, भॉलपूर में 14 और कोटा में 2 सिरोही और उदैपूर में 1-1 कोरोना पॉजिटिव मिले बीएस एफ के 12 जवान भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए प्रदेश में कोरोना पॉजिटिव की संख्या बढ़कर 3400 हो चुकी है प्रदेश में आज दो कोरोना पॉजिटिव की मौत हुई जैपूर और अजमेर में एक-एक मौत राज़स्थान में कोरोना से मौतों का आंकड़ा पिच्चानविक हो चुका है लगातार कोरोना का ग्राफ बढ़ता जा रहा है सिरोही से इस वक्त हमारे समवादता लियाकत अली फोन लाइन पर जुट चुके हैं जी लियाकत देखी सिरोही में पहली बार कोरोना पॉजिटिव पाई गये किस प्रकार की इंतजामात वहां पर करवाए गये हैं मनिशा अब तक सिरोही जिल्ला पूरी तरीके से ग्रीन जोन था लेकिन दो मही को एहमदाबाद से एक परवासी भाई आया था जिसके आज रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है उसके बाद ही परसासंत में हरकम मच गया है नया खेड़ा जो गाव है उसको पूरी तरीके से सील कर दिया गया है करस्वी लगा दिया गया है साथ ही जिस बस से यह आया था यात्रा करके उसमें जामोत्रा बलूट नवारा के जो यात्री थी उन सभी को भी ट्रेस कर लिया जा रहा है और उनको भी पूरी तरीके से पाबन किया जा रहा है हाला कि अभी तक स्वास्त विबाग द्वारा पूरी तरीके से गाओं में अलर्ट घोसित कर दिया गया और स्वास्त विबाग की टीमें लगाता है उन लोगों से संपर कर रही है उन लोगों को ट्रैस कर रही है और पूरी तरीके से इस संक्रमन को लेकर मुखते दे लियाकत वो आने के बाद क्वारेंटाईन हुए थे या नहीं अप्र अपने परिजनों से उन्हों ने मुलाकात की थी तो उनके परिजनों को भी अभी क्वारेंटाइन किया गया है या नहीं बिल्कुल जिस जिदो जिसका मामला पॉजेटिव आ चिका उसके परिवार के सदस्यों को भी स्वास्ते विबाग ने जिल्ला अस्पताल ले जाकर आईसोलेशन में रख दिया है क् एतियात के तोर पर परिवार से मिला था या जिन लोगों से मिला था उनकी भी इस्ट्री निकाली जारी है ताकि यह संक्रमन और ना फैल सके बिल्कुल लियाक के तमाम अपडेट के लिए आपका शुक्रिया दो बजे तक की रिपोर्ट में आई सिरासी कोरोना पॉजिटिव सामने आए लगातार कोरोना का आंकड़ा बढ़ता जारे राजस्थान में मौतों का आंकड़ा पिचानवे हो चुका है धौलपूर से मौनेश धाकरे हमारे समवादाता फोन लाइन पर फिलाल जूड़ चुके हैं जी मौनेश बताएं धौलपूर में क्या आपडेट बिलकुल मौनेश क्या इंतजामात वहाँ पर किये गए हैं किस प्रकार से लोगों को नियंतरित करने की विवस्थाएं वहाँ पर की गई हैं क्योंकि देखिए मौडिफाइड लॉगडाउन है तो काफी जगह से लोग बाहर भी घरों से निकल रहे हैं तो क्या इंतजामात प्रसासन के देखिए हैं इदर MP और UP की सीमा को पूरी तरह से विल्कुल मुनेश तमाम अपडेट के लिए आपका शुक्रिया लगतारी आंखड़े बढ़ते हुए राजस्तान में कोरोना पॉजिटिव की संख्या बढ़कर 3400 पहुँच चुकी है और अधिक अपडेट के लिए जोदपूर से सतेंद्र सिंग राजपूर ओहित फोन लाइन पर जोड़ चुके हैं जी सतेंद्र बताएं जोदपूर से क्या अपडेट किस तरह के इंतजामात हैं जी मनिशा निची तोर पर जोदपूर शहर में यदी आज देके तो तेलंग आना से आज पहली स्रमिक टेने जो सुबज जोदपूर पहुँची थी जिसमें करीब 921 यात्री सवार थे यदी बात करें तो करीब 770 यात्री वह थे जो जिलों से थे जिनको बसों के द्वार जोदपूर का आखड़ा करीब 800 पिस पहुच गया है ती मनिशा सतिंद्र एक बात मैं यहाँ पर यह जाना चाहूंगी जो 22 करोना पॉजिटिव आए हैं उनमें बुजर्ग हैं बच्चे हैं या फिर युवा वर्ग शामिल है क्योंकि यह जाना बहुत जरूरी हो जाता है कि फैलाल करोना किन किन को अपने आगोश में ले रहा है जी बिल्कुल यदि इस पर बात करें तो लगातार जो करोना का सिलसला जारे है उसमें हर उमर के लोग इसमें देखके जा रहे हैं सबसे बड़ी बात जो लोगों के परिवार है वो परिवार के परिवार पूरे करो जा रहा है हर जगह से कोरोना के मामले लगातार सामने आते जा रहे हैं और पिचानवे मौत कोरोना से राजुस्तान में हो चुकी है तीन हजार चार सो यह आंखड़ा पहुँच चुका है संक्रमितों का और अधिक अपडेट के लिए सल्मान मंसूरी चितौर से हमारे साथ जुट चुके हैं जो सल्मान बताएं चितौर में क्या अपडेट किस प्रकार के इंतजामात किये गए हैं कितने आंखड़े महां से सामने आ रहे हैं मैं आपको बता दूं कि आपको निम्बारा जो चेतौरगट जीलेवा जो निम्बारा जो निम्बारा जो बन चुका है यहां लगभग 117 कोरोना पोजिटिव अंगरिजम पाये गये हैं इसके लावा इसके साथी एक बजेसर भी इसके अंदर इंक्लूड हैं इनमें से एक रिक्ति की पहले मौत हो चुकी है और अज सुबह एक वित्ति की और भी मौत हो चुकी हैं लेकिन इसको बताया जा रहे हैं किसके प्रकार की राहत क्योंकि बहुत सारे इलाके ऐसे होंगे जो ज्यादा जहां पर संक्रमन का खत्रा है तो लोगों तक राहत सामगरी पहुच चाहिए जा रही है या नहीं देखें अगर में निम्बारा की बात करूं निम्बारा के अंदर बिल्कुल डो डो सप्लाई हो रही है इसके लाव चितोर गड़ में तुबह साथ से दोपर तीन दिया तक मार्केट फुला रखा गया है जिसलमान दमाव अपडेट के लिए आपका शुक्रिया राजस्थान में कोरोना का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है आंकडे लगातार बढ़ते जा रहे हैं कोरोना पॉजटिव के संख्या 3400 हो चुकी है पिचानवे मौत राजस्थान में हो चुकी है दो पहर दो बज़े तकी रिपोर्ट में आज 83 कोरोना पॉजटिव सामने आए कोटा से राज़ेंद्र भाडवाज फिलाल फोन लाइन पर जुट चुके हैं जी राज़ेंद्र बताएं कोटा में क्या अपडेट कोरोना पॉजटिव का आखड़ा जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है और कोरोना पॉजटिव की आखड़ा करें तो पॉजटिव का आखड़ा 225 को पार करता हुआ जा रहा है और लगातार हर ताना शेत्र में कोरोना पॉजटिव मरीजियों की संक्या लगातार परन्तों जिस सरकार से राजे सरकार और केंद्र सरकार के गाइड लाइन के आने के बाद में कई जरूरी शेवाओं को छूट दी गई है क्योंकि जान भी चाहिए और जहान भी बिल्कुल बिल्कुल राजेंद्र तमाम अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया लगातार ग्राफ बढ़ता जा रहा है कहर कोरोना का लगातार बढ़ता जा रहा है करना है